नमस्कार, आप सभी का स्वागत है Maa Ki Rasoi में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं गेहूँ के आटे और आलू का गर्मा गर्म नाश्ता। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक कटोरी गेहूँ का आटा लिया है। आप चाहें तो यहाँ पर आधा आटा और आधी मैदा भी ले सकते हैं। और इसमें मैंने करीब तीन से चार चम्मच सूजी डाली है, जिससे कि जो नाश्ता है वो Crispy बन के तैयार हो। और इसमें हम थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे, स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। तो ये नाश्ता बहुत ही Crispy बन करके तैयार होता है। तो जो लोग समोसे वगैरह नहीं बना पाते तो वो ये नाश्ता बहुत ही आसानी से बना सकते हैं और इसका स्वाद जो है बिल्कुल समोसे जैसा होता है। तो इसके बाद इसमें हम कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। अगर आप लोगों को ज़्यादा तीखा खाना पसंद नहीं है तो मिर्च को स्किप कर सकते हैं। और थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। हरा धनिया हम थोड़ा यहाँ ज़्यादा डालेंगे। तो इसके बाद इसमें हम मोइन डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने तीन से चार चम्मच ऑयल डाला है और इसको अच्छे से आटे के अंदर मिला लेंगे। तो मिलाने के बाद इसका हम लड्डू बांध कर देखेंगे कि लड्डू बंध रहा है या बिखर रहा है। तो देखिए मोइन अच्छे से आटे के अंदर मिल गया है और इसका लड्डू भी बन कर के तैयार हो रहा है। तो इसका मोइन जो है वो परफेक्ट है। तो इसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके आटा लगा लेंगे। तो इसका आटा हमें ना ज़्यादा सख्त लगाना है, ना ज़्यादा मुलायम, नॉर्मल आटा लगा के तैयार करना है। तो इसको बस इस तरह से मिला करके रख देंगे, अभी ज़्यादा नहीं मलेंगे और इसको रेस्ट के लिए छोड़ देंगे। तो तब तक हम इसकी फिलिंग तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए हम थोड़ा सा ऑयल गरम करने रखेंगे। तो ऑयल जब गर्म हो जाएगा तो उसके बाद इसमें हम थोड़ा सा जीरा डालेंगे, हींग डालेंगे और आप चाहें तो यहाँ बारीक कटी कटी हुई हरी मिर्च भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ बच्चों के लिए बना रही हूँ तो इसलिए मैंने इसमें हरी मिर्च नहीं डाली है। और इसमें राई डालेंगे, सारी चीज़ों को अच्छे से भून लेंगे। तो इसके बाद इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और काली मिर्च पाउडर डालेंगे। तो अगर आपका ऑयल ज़्यादा गर्म है तो गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिएगा, मसाले आपके जल ना जाएं। तो इन्हें अच्छे से भून लेंगे।
तो मैंने यहाँ पर गैस की फ्लेम को बंद कर दिया है। जो ऑयल है वो अभी गर्म है तो मसालों को इसी के अंदर भून लेंगे। और जब भी मसाले भुन जाएँगे तो इसके बाद इसमें बारीक कर कर के आलू डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ के दो आलू लिए हैं और इनको एकदम बारीक कर लिया है और अच्छे से मसाले के अंदर मिला देंगे। तो आलूओं को हमें एकदम बारीक कर लेना है। इसके बाद इसमें थोड़ा सा हम चाट मसाला डालेंगे, थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे और आमचूर पाउडर डालेंगे। आप चाहें तो आमचूर पाउडर की जगह नींबू निचोड़ कर भी डाल सकते हैं। और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे, अच्छे से मसाले को भून लेंगे। तो देखिए, इसमें अभी हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और जो मसाला है हमारा वो अच्छे से भुन गया है। इसके बाद इसमें बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और अच्छी तरह से मिला देंगे। तो जो आलू हैं हमारे वो अच्छे से भुन चुके हैं। तो गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इन्हें ठंडा होने रख देंगे। तो अभी हम आटा देख लेते हैं। तो आटा हमारा रेस्ट कर चुका है। तो इसके बाद इसको थोड़ा सा मल लेंगे जिससे कि जो आटा है वो सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए आटा एकदम सॉफ्ट हो चुका है, जो सूजी है वो भी फूल गई है। तो इसके बाद हम इसको चकले पर रख कर के मल लेंगे अच्छे तरीके से और इसका इस तरह रोल बना के तैयार कर लेंगे लंबा सा। और इसमें से छोटी छोटी लोइयाँ काट लेंगे। तो जो लोइयाँ हमें लेनी है, जितनी बड़ी हम रोटी की लोई बनाते हैं उतनी ही बड़ी लेनी है। और इसके बाद इनको हम बेल लेंगे। तो इसको हमें रोटी के बराबर ही पतला बनाना है, जैसे रोटी बनाते हैं उतना ही पतला रखना है, मोटा नहीं रखेंगे। तो इसके बाद इसमें हम फिलिंग रखेंगे। तो यहाँ पर बीच में फिलिंग रख देंगे। तो फिलिंग यहाँ पर हमने एक चम्मच भर करके ली है और इसको बिल्कुल बीच में रखेंगे और चारों तरफ से इस पर पानी लगा लेंगे। तो पानी अच्छी तरीके से लगाएँगे जिससे कि जो पूड़ी है हमारी वो अच्छे से चिपक जाए और इस तरह फोल्ड करते हुए चिपका देंगे।
तो एक हिस्से को आगे की तरफ फोल्ड करेंगे और दूसरे हिस्से को पीछे की तरफ फोल्ड करेंगे। अगर एक तरफ ही दोनों को फोल्ड कर देंगे तो ये कच्ची रह जाएगी, अच्छे से सिकेगी नहीं। तो इसलिए इसको दोनों तरफ फोल्ड करना है और इस तरह फोल्ड करने से ये देखने में भी अच्छे लगते हैं। तो देखिए इस तरह बना करके तैयार कर लेंगे। तो सारी पूड़ियाँ हमारी बन करके तैयार हो गई हैं। तो इसके बाद हम गैस पर ऑयल गर्म करने रखेंगे। तो ऑयल को हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है, मीडियम ही रखना है। तो अभी इनको हम ऑयल के अंदर डाल देंगे और इनको लो टू मीडियम फ्लेम पर सेकेंगे, जिससे कि अच्छी तरह से सिक जाएं, कच्चे ना रहें। तो इनको लटते पलटते हुए सेकेंगे, जिससे कि चारों तरफ से सिक जाए अच्छी तरीके से। तो अभी ये एक तरफ से सिक गए हैं, तो अभी हम इनको दूसरी तरफ से पलट करके सेक लेंगे। तो देखिए इस तरह ही पलटते रहेंगे थोड़ी थोड़ी देर बाद। तो अभी जो नाश्ता है हमारा वो अच्छी तरीके से सिक चुका है और इसका बहुत ही अच्छा कलर आ चुका है। तो इसको हम बाहर निकाल लेंगे। और रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। और देखिए हमारा आलू और गेहूं का गर्मा गर्म नाश्ता बन करके तैयार है। तो आप भी एक बार ज़रूर बनाकर देखिएगा, ये कितना स्वादिष्ट बनता है। आगे फिर मिलेंगे किसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।